छेलो दोस्तों स्वाrupt ही हमारी योटूब चेनल जिसका नाम है अग्रेकर्टरिसकोब दोस्तों आज हम प्लांट के बारे में बात करेंगे यह प्लांट है ऐलमोवाइन का ऐलमोवाइन मिन्स यह वारा जो प्लांट होता है आप देख लीजिए इस प्लांट को जाना जाता है अपने ग्रोथ के लिए आप ऐसे मान लीजिए जैसे कोई रेल की पटरी जो कभी खतम ही नहीं होती वेसे ही ये बेल भी बढ़ती ही जाती है बहुत ज़्यादा बढ़ती है दोस्तों ये वाला जो प्लांट है आप देख सकते हैं मैंने इसको निचे लगाया है और ये उपर चत को पहुँच गई गई मैं आपको चट की उपर से भी इसको दिखाऊंगा आपको इसके साथ ही हम इसे कैसे ग्रोफ कर सकते हैं कैसी इसकी कर सकते हैं ये सबी आपको में बताओंगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडिय इस प्लांट के अगर हम बात करें तो इस प्लांट को जाना जाता है अपनी ग्रोथ के लिए आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें जो इसकी ग्रोथ है वो बहुत अच्छी होती है और देख सकते हैं इसमें बहुत सारी जो इसकी यह प्रांचेज है वह बहुत ज्यादा फेलत तरह से दिवारे बना दिए और उसकी कठिंग करके बहुत ही अच्छा शेप दिया है आप देख सकते हैं इसकी ग्रोध केसी है मैं आपको इसके दूसरी साइड भी बताऊंगा यह देख सकते हैं दोस्तों आप ये नीचे से डायरे चत तक पहुंच गई है और मेरा तो प्लान यह है कि मैं इसको पूरी रेलिंग तक लेके जाओं ताकि इसका जो इसका जो ग्रोध है वो भी बहुत हो और साथ बहुत ही बीटिफुल भी लगे दोस्तों इस प्लांट के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा यह वाला जो प्लांट है आप इसे सीड से आराम से ग्रो कर सकते हैं वैसे तो इसमें अभी सीड नहीं आ रहे हैं लिए मैं आपको बताओं इसके एक सीड पोर्ड में तीन से चार प्लांट तीन से चार जो सीड होते हैं वह आते हैं व आपको चत पर जाके आपको इसको दिखाता हूँ तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यह जो हमारा प्लांट है यह उपर तक टॉप फ्लोर तक आ चुका है यह देखिए और इसकी जो ब्रांचेस हैं कितनी लंबी-लंबी है अब यह जो ब्रांचेस हैं यह इसको तरहें यह में यह जो यह स्पेशल लगता है जिससे नोर्मल जो केडे मकोड़े दूर बखते हैं वह पौँर में नी इशीकुद क्या है बाकी इसमें कोई स्पेशल इंसेक्ट लगता है अब देख सकते हैं दोस्तों इस इसमें कुछ इस प्रकार की यह जो इसके फ्लोरONA वो वायट कलर के हो जाते हैं और उसके बाद में कुछ टाइम बाद मुड़ जाते हैं अब दोस्तों हम बात करते हैं सबसे पहले इस प्लांट को आप केश उगा सकते हैं तो दोस्तों आप इसको उगाने के लिए इसकी सीड का प्रियोग कर सकते हैं इसका जो सीड है उसको हम आराम से केसी भी जगह पर हम अगर उसको डाल देंगे और अगर उसको तीन-चार दिन में तीन-चार बीज डालके वां ने के बाद में इसमें पाणी डाल दीया था इस सिरे प्लांट आराम HOW ontro the आखने में काफी सुन्दर लगती है चैसे अब हो प्र o सुन्दर लगती है ये पह जाए लगती है जब यह بार पुरा कवर कर लेती हैं तो इसके बाद में और भी जान्स संद्र की एग साल says उương प्रसिट की स?」 कि इस्ञास हो दोस्तो इस कंघ सब्सक्राइब। उलती इस सब्सक्राइब को खास व्हों होती 앤 ज्सक्त तो इस बैसमा को श्क्राइब आप 10 संतन को फील गोगवर्याध तो कोई special खाद देने की भी जूरुत अभी तक तो मुझे इसमें फिल नहीं हुई है लेकिन अगर आप चाहें तो देश सकते हैं वो बात करें अगर हम sunlight की तो दोस्तों ये वाला जो प्लांटी से full sunlight चाहिए अगर मान लीजिए कोई shadow वाली जगह अगर आप इस प्लांट को लगा रहे हैं तो ये प्लांट ग्रो नहीं करेगा आप देख सकते हैं इसकी ब्रांचे कितनी लंबी है बहुत ही अच्छी फुटान होती है और साथ ही जो ये बेल है वो भी बहुत जल्दी जिसे कोई बेमबू हो या कुछ भी हो हम इसे उस पर चड़ा सकते हैं जिसे ये आराम से लग जाती है और दोस्तों अगर हम बात करें इसके केर की तो इसे कोई special केर की जुर्द भी नहीं होती है बस इसे एवाल लगा दो और भूल जाओ बस हमें ये ध्यान अकना है कि जो आवर जानूर होते हैं उनसे हम इसे प्रोटेक्ट करें इसके लावा तो और किसी तरह की कोई बेल इस प्लांट को जुर्द नहीं होती है अगर आप ऐसा प्लांट डून रहे हैं जो बहुत ज़्यादा फिलता हो और बहुत ज़्यादा सुन्दर लगे तो ये ऐल्मो वाइन है इससे बढ़िया कोई और विकल्प नहीं हो सकता मैंने इस रेलिंग को ढखने के लिए ही ये वाला जो प्लांट है ये लगाया है ताकि ये पूरती तरह से ढख जाए और उसके बाद में डखने के बाद ये जो रेलिंग है बहुत ही ज़्यादा सुन्दर लगे घर भी डेकोर हो सके तो दोस्तों ये थे आज का हमारे वीडियो एल्मो वाइन के बारे में आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वीडियो अच्छा लगा तो चैनल सस्क्राइब करें लाइक करें शेर करें और हमारी जो दूसरे किसान भाई और अब मित्र हैं उनको भी भेजें तो दोस्तों अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई